Hello student, welcome back to our channel Shemrock Adarsh. आज हम क्लास थर्ड की मॉरल एजुकेशन का सेकंड चैप्टर करेंगे। Time is precious. Time is precious का मतलब होता है, टाइम का मतलब आप सभी को पता है समय, और प्रीशियस का मतलब होता है कीमती। जो समय होता है वो बहुत कीमती होता है। स्टोरी से पहले थिंक अबाउट है वो पढ़ लेते हैं। You are told to reach school on time, but why are you told to reach school on time? Suppose you are late by ten minutes, what is harm? आपसे कहा जाता है कि स्कूल टाइम पे पहुंचो, लेकिन क्यों कहा जाता है स्कूल टाइम पे पहुंचो? गैस करो, एक अंदाज़ा लगाओ कि अगर आप दस मिनट लेट हो जाते हो स्कूल में तो क्या नुकसान है। You will miss what was being taught for ten minutes. Secondly, you will be disturbing the class. All the student will look towards you. Some will laugh, some will murmur. अगर आप स्कूल में लेट पहुंचते हो तो क्या होगा कि जो टीचर ने उस दस मिनट के दौरान बाकी बच्चों को पढ़ाया है वो आपसे छूट जाएगा। दूसरी बात, आप पूरी क्लास को डिस्टर्ब करोगे। तीसरी बात, सारे बच्चे आपके ऊपर हंसेंगे। चौथी बात, बच्चे आपस में आपके लिए खुसुर पुसुर करेंगे। मरमर का मतलब होता है खुसुर पुसुर, आपस में डिस्कशन करना। The teacher will ask, why are you late? In all these activities the class will lose about five more minutes. Your 10 minutes late caused 5 minutes disturbing in the class. Disturbing in the class. फिर टीचर आपसे पूछेगी कि आप लेट क्यों आए, और इन सब के चलते क्या होगा कि पाँच मिनट और ख़राब हो जाएंगे। आपने अपने दस मिनट ख़राब पहले ही कर दिए लेट पहुंच के, फिर पाँच मिनट आपके वजह से उन और बच्चों के ख़राब हो गए। टोटल कितने ख़राब हो गए? पंद्रह मिनट। इस पंद्रह मिनट की पढ़ाई जो थी वो डिस्टर्ब हो गई क्लास की भी और आपकी भी। तो इसका मतलब ये है कि आपको स्कूल टाइम पे पहुंचना चाहिए ताकि कि कोई डिस्टर्ब नहीं हो और आपका भी लॉस नहीं हो, बाकी बच्चों का भी लॉस नहीं हो। दूसरी चीज़, दूसरा point second, if you are to catch a train you have to follow the time table और you will miss the train. Suppose करो अगर आपको कोई ट्रेन पकड़नी है, कहीं जाना है, ट्रेन पकड़नी, तो आपको उस ट्रेन का टाइम टेबल फॉलो करना पड़ेगा। अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो क्या होगा, ट्रेन छूट जाएगी और आप वहीं रह जाओगे। If someone is appear for an interview at 10 o'clock sharp and if he she is late, he she will lose the opportunity. अगर गैस करो कि आपको कहीं इंटरव्यू के लिए जाना है, इंटरव्यू का टाइमिंग दस बजे का रखा गया है और आप उस दौरान उस टाइम पे वहाँ नहीं पहुँच पाते हो तो क्या होगा, आपकी वो जॉब चली जाएगी। In our daily, in our everyday life we have to follow the time table in order to get all all our works done on time. हमारी जो लाइफ है, हमारी जो ज़िंदगी है, दिन भर किया जो काम हम करते हैं, अगर हम उसका एक टाइम टेबल बना दें, दिनचर्या बना लें कि हमें कौन सा टाइम कौन सा काम कब करना है, तो इससे क्या होगा, हम अपना काम जो है वो सही टाइम पे पूरा करेंगे और हमारे पास टाइम भी बचेगा और एक्स्ट्रा काम करने के लिए। Time is most precious in the world. समय बहुत कीमती है पूरी दुनिया में।
Even precious than a money, यहाँ तक कि पैसे की भी इतनी कीमत नहीं जितना टाइम कीमती है। Money lost can be earn again but time lost can never be got back. पैसे खर्च हो जाए, गुम हो जाए तो हम कमा सकते हैं, लेकिन अगर टाइम हमने गवा दिया या वो टाइम पे हमने वो काम नहीं किया तो वो टाइम, वो समय हमारे पास दोबारा लौट के नहीं आता। स्टोरी देखते हैं। At the annual day of school, prize were given to the best performers. All the students were uh, un- unconsciously waiting for hear, hear the name of the best student. After some prizes for an individual performers, the time came for the announced of the best student of the school. Finally, Tarun name was announced as the best all over, uh, all around student of the school. Student of the year, sorry. All the students clapped loudly. There was a uh, tremendous applause. The student and the teacher liked Tarun. अब एनुअल फंक्शन जो होता है वो आप सभी के स्कूलों में होता है, क्योंकि जो एनुअल फंक्शन होता है वो at the end of the year होता है और उसमें आपने कितने मार्क्स गेन किए उसके लिए प्राइज़ मिलता है, डांस परफॉर्मेंस होती है और अलग-अलग टाइप के प्राइजेस होते हैं। वैसे इसमें भी था, काफ़ी बच्चों ने जिन्होंने पार्टिसिपेट किया था उनको इंडिविजुअली प्राइज़ दिए गए, रिजल्ट के ऊपर प्राइज़ दिए गए। अब ऑल ओवर जो सब में बेस्ट है ऐसे एक स्टूडेंट का नाम भी अनाउंस होने वाला था और सारे बच्चे ध्यान से सुन रहे थे कि किसका नाम होगा। आखिरी में सर ने नाम लिया तरुण का, और जब तरुण को ये प्राइज़ मिला तो तरुण के जितने भी क्लासमेट थे और भी स्कूल में बच्चे थे सभी ने उसके लिए बहुत क्लैपिंग की, उसकी टीचर्स भी बहुत खुश हुई और सभी को ये पता था कि ये प्राइज़ जो है वो तरुण को ही मिलेगा। He treated all the student like his friend. He was good in studies, good in sports and possessed good manners. He was an ideal student. Tarun जैसा है, तरुण जो बच्चा है वैसे आप भी बन सकते हो। कैसे? तरुण जो अपने इस क्लास के जितने बच्चे हैं सबको अपने दोस्तों की तरह बिहेव करता था, पढ़ाई में बहुत अच्छा था, और वो आप भी अगर आप स्टडीज़ अच्छे से करोगे तो आप भी स्टडीज़ में गुड हो जाओगे। खेल कूद में भी अच्छा था और उसके अंदर गुड मैनर्स भी थे। गुड मैनर्स कैसे होते हैं? जैसे टी स्कूल में आप आए हो तो आपके सर मैडम के आपने पैर छुए, घर में आपने अपने मम्मी पापा दादा दादी के पैर छुए, घर पे कोई आता है तो उस उनके पैर छुए, उनको रिस्पेक्ट दी, ये होते हैं गुड मैनर्स। और अगर आप भी ये करोगे तो आप भी तरुण की तरह एक आइडल स्टूडेंट बन सकते हो, एक आइडल बेटा बन सकते हो, बेटी बन सकते हो। क्योंकि स्कूल में अगर आप बच्चों को प्राइज़ मिलता है तो हम टीचर्स भी बहुत खुश होते हैं कि हाँ हमारे स्टूडेंट को प्राइज़ मिला। घर में मम्मी पापा दादा दादी सारे खुश होते हैं कि हमारे बेटे को प्राइज़ मिला, बेटी को प्राइज़ मिला। तो ये सारी क्वालिटीज़ हर एक बच्चे के अंदर आ, नहीं होती है। तो ये स्टोरी जब आप पढ़ोगे तो आपके अंदर ऑटोमेटिकली आपका भी मन करेगा कि हाँ मैं भी बेस्ट स्टूडेंट बन के दिखाऊंगा। After the function was over, many student gather around Tarun and congratulate him.
One of his friend said all of us wish be successful, we work hard but people like you achieve success. फिर सभी ने फंक्शन के बाद ना सारे उसके दोस्तों ने उसको घेर लिया, राउंड बना के सभी उसको बधाई देने लगे। उतने में उसके एक फ्रेंड ने कहा कि हम सब भी मेहनत करते हैं, लेकिन जैसे आप हो, मतलब जैसे तरुण है, वैसे ही बच्चों को सक्सेस मिलता है। What is the secret of your success? फिर उसने पूछा कि तेरे सक्सेस के पीछे क्या वजह है, ऐसी कौन सी बात है। तरुण रिप्लाइड क्लियरफुली, फिर तरुण ने जवाब दिया बहुत प्यार से, planning and dividing time for each activity bring success. उसने कहा अगर हम पहले से प्लानिंग कर लें और टाइम को डिवाइड कर दें, मतलब हम ये डिसाइड कर लें कौन से समय पे कौन सा काम करना है, तो हम अच्छे से अपना काम कर सकते हैं। If we plan our day to day activities and act according, success is sure. अगर हम अपना टाइम टेबल बना लें और उसी के अकॉर्डिंग डेली काम करें तो हमारे लिए सक्सेस हासिल करना कोई बड़ी बात नहीं है। The secret of success is my mother. उसने कहा मेरे मेरे जो सक्सेस के पीछे सीक्रेट है वो है मेरी mummy. My mother taught me some golden rule. मेरी मम्मी ने मुझे कुछ ऐसे रूल्स, ऐसी चीज़ें बताई हैं। When I was small child, this rule shaped my life and made me what I am today. उसने कहा जब मैं छोटा था तभी से मेरी मम्मी मुझे कुछ रूल्स, कुछ बातें बताती थी और मैं उन चीज़ों के ऊपर फॉलो करता था, तो आज वो सारी चीज़ें मेरे लिए काम आ रही हैं। These rules are, वो रूल्स कौन से थे? Start your day with a prayer. जब आप उठते हो तो सबसे पहले नहा धो के पूजा करो। Keep your body, mind and clothes clean. अपने दिमाग को साफ रखो, अपनी बॉडी को साफ रखो और कपड़े भी साफ सुथरे पहनो। Pay due respect to parents, teachers and elders. Follow their advice, they are the best guides. आप आपके पेरेंट्स को रिस्पेक्ट दो, टीचर्स को रिस्पेक्ट दो, आपसे जो बड़े हैं उनको इज्जत दो। रिस्पेक्ट का मतलब होता है उनकी इज्जत करना, उनकी बात मानना। फॉलो their advice मतलब उनकी बात मानना। तो ये आपकी टीचर्स, आपके पेरेंट्स और आपसे जो बड़े हैं वो आपके गाइड हैं, आपको बराबर बताएंगे कि कौन सी चीज़ आपके लिए सही है, कौन सी चीज़ आपकी गलत है। Honour time, be punctual at everything you do. दूसरी बात कि आप अपने काम को लेके पंचुअल रहो, एक्टिव रहो कि कौन सा काम जब करना है तभी करना है, ये नहीं अभी नहीं करेंगे थोड़ी देर में करेंगे। नेवर बी लेट। अगर आप टाइम को अपने अकॉर्डिंग सेट करोगे, अपने काम को टाइम के अकॉर्डिंग सेट करोगे, तो आपका टाइम जो काम जो है वो उसी समय ख़त्म हो जाएगा, तो आप कभी भी लेट नहीं होगे। जैसे सपोज़ आपका स्कूल का टाइम आठ बजे है और अगर आप सुबह मॉर्निंग में प्रॉपर छः बजे उठ जाते हो, नहा धो के प्रेयर करते हो और थोड़ी बहुत एक्सरसाइज करते हो और फिर उसके बाद जब आप स्कूल के लिए रेडी होगे तो आप लेट नहीं बल्कि स्कूल जल्दी पहुंचोगे।
It is a better to be before time than to be late. Late पहुँचने से अच्छा ऐसा है कि पाँच मिनट पहले पहुँच लो। आठ बजे का टाइम है, आप लोग आठ दस पे स्कूल आते हो तो क्या होता है, लेट हो जाते हो, आठ पाँच पे आते हो तो लेट हो जाते हो। तो वही आप सेवन फिफ्टी के अराउंड स्कूल आ जाओ, पाँच दस मिनट पहले स्कूल आ जाओ तो आप लेट नहीं होगे। नेवर स्पीक बैड वर्ड्स, कभी भी गंदे वर्ड्स नहीं बोलने हैं। स्पीक वेल ऑफ अदर्स, दूसरों के लिए हमेशा अच्छी बातें करनी है। Follow good manners everywhere. Phrases as of thank you, please and sorry make you polite and lovable. हमेशा अच्छी आदतों को सीखो। जब भी आपको लगे कि कोई आपकी हेल्प कर रहा है तो से थैंक यू. अगर आप किसी से कुछ पूछना चाहते हो से प्लीज़। अगर आपसे गलती हो जाती है तो से सॉरी। ये ऐसे गोल्डन वर्ड्स है, ऐसे पोलाइट वर्ड है कि जब आप, अगर आप किसी को ये वर्ड्स बोलते हो तो वो आपको माफ़ भी कर देते हैं और आपसे प्यार भी करते हैं। Fix your time for studies and game. आप अपने पढ़ाई का टाइम फिक्स कर लीजिए और खेलने का टाइम फिक्स कर लीजिए। Study seriously during the study time. Play with a zeal during the play time. पढ़ाई के टाइम पे सिर्फ पढ़ाई पे फोकस करना है, गेम के टाइम पे सिर्फ गेम पे फोकस करना है। ये आपके लिए बहुत अच्छा होगा और आपका काम जो है बराबर होगा। बी गुड डू गुड, अच्छे बनो और अच्छा करो। Help others whenever they are in need with whatever you can do. ज़रूरतमंद की हमेशा मदद करो जितनी आप कर सकते हो, ये बहुत अच्छी बात है। एडमिट योर मिस्टेक, आपने जो गलती की उसको आपको एडमिट मतलब स्वीकार करना चाहिए कि हाँ मेरे से ही गलती हुई है। Thank God for all he gave you in the day, और भगवान का शुक्रिया अदा करो कि उसने आपको पूरे दिन भर में क्या-क्या दिया। Tarun friends listen carefully and said they will also follow this rule. Tarun के सारे दोस्तों ने ये रूल बहुत अच्छे से सुने, उस तरुण की बात बहुत अच्छे से सुनी और फिर उन्होंने कहा कि हम भी ऐसे ही करेंगे। One of the golden rules told by Tarun is time is precious. और सबसे इम्पॉर्टेंट बात तरुण ने ये कही कि जो टाइम है, जो वक्त है, वो हमारे लिए बहुत कीमती है। We should not waste time, हमें टाइम की बर्बादी नहीं करनी चाहिए। Use every minute of the day in doing something good. हमेशा वक्त का एक मिनट ऐसा कर लो कि कोई अच्छा काम कर लो, वो बहुत होता है पूरे दिन भर के लिए। I hope आपके लिए लेसन बहुत अच्छा लगा होगा। टाइम इज़ Precious, स्टूडेंट्स के लिए खास करके टाइम इज़ बहुत Precious है। अगर आप समय पे अपना काम पूरा करोगे, स्कूल का होमवर्क करोगे, खेलने के टाइम पे आप खेलोगे, तो आपके लिए अच्छे मार्क्स अचीव करना कोई बड़ी बात नहीं है। I hope तरुण ने जो पॉइंट्स इस लेसन में कहे आप सभी वो पॉइंट्स को फॉलो करोगे। If you like the video so do not forget to subscribe my channel and yes, bell icon को दबाना ना भूलिएगा मेरी डेली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए। Thank you.